हेलो स्टूडेंट्स, इस चैनल में आपका स्वागत है। आप लगातार फिजिक्स का वीडियो आप देख रहे हैं, केमिस्ट्री के कुछ प्रैक्टिकल्स को देख रहे हैं, फिजिक्स के कुछ प्रैक्टिस को प्रैक्टिकल्स को देख रहे हैं। टोटल चीज़ हमारा एकेडमिक को फोकस करके होता है। जैक के स्टूडेंट जो झारखंड एकेडमिक काउंसिल के हैं और सीबीएसई के student central board of secondary education के हैं, उनके आधार पे, उनके लेवल के आधार पे ही ये वीडियो जो है जाएगा। और इसमें जो प्रैक्टिकल दिखाया जाएगा वो आपके सिलेबस के अनुसार से होगा। कुछ एक्स्ट्रा भी आप देखे होंगे कि प्रैक्टिकल में कुछ एक्स्ट्रा करने की कोशिश किया गया है, कुछ डेंजरस चीज़ भी जो है इसमें दिया गया है, लेकिन आप उसको घर में प्रैक्टिस नहीं कीजिएगा, क्योंकि हम लोग खुद मास्टर ऑफ केमिस्ट्री हैं, मास्टर ऑफ साइंस में हम लोग आते हैं, हम लोग को जानकारी है कि कहाँ क्या फॉल्ट हो सकता है। आप कभी भी किसी के गाइडलाइंस में ही वो सब प्रैक्टिस कीजिएगा। तो चलते हैं, फिजिक्स में एक कंसेप्ट है जो कि हम लोग कंटिन्यू किए हुए हैं, COULOMB'S LAW. COULOMB'S LAW, force of attraction और force of repulsion related to stationary charge होता है। स्टेशनरी चार्ज का मतलब चार्ज एट रेस्ट। चार्ज क्या है? Charge is the physical property due to which any object या any matter experience force of attraction और रिपल्सन इन इलेक्ट्रिक फील्ड। लेकिन COULOMB'S LAW किस पर अप्लाइड होता है? क्या पॉइंट चार्ज पे होता है या डिस्ट्रीब्यूटेड चार्ज पे होता है? तो हमेशा याद रखिएगा पॉइंट चार्ज पे होता है, यानी कि पार्टिकुलर एक चार्ज है, फिक्स्ड चार्ज है, उसका वैल्यू डिस्पर्स नहीं हो रहा है, उससे हम COULOMB'S LAW को डिफाइन कर सकते हैं। डिस्ट्रीब्यूटेड चार्ज अगर यदि होगा तो सभी चार्ज का अपना अपना इन्फ्लुएंस होगा। जैसे मेले में अगर भी आप चले जाते हैं, मेले में एक लोग नहीं है, बहुत लोग हैं, लेकिन जब भी हम मेले में जाते हैं तो हमारा इंटरेस्ट केवल अपने लोगों से होता है, या जिनसे दुश्मनी होता है उनसे भी होता है। मेले में अगर कोई दुश्मन हमारा आ रहा है तो हम दूर भागेंगे, फोर्स ऑफ रिपल्सन, लेकिन पॉइंट उनको नोटिस करते हुए, सबसे नहीं। और अगर कोई दोस्त है तो उनके तरफ जाएंगे, उनके तरफ अट्रैक्टेड होंगे। यानी कि हम लोग पॉइंट, किसी चीज़ को पॉइंट करके जो है, किसी पर्सन को पॉइंट करके हम रिएक्ट करते हैं। तो इसलिए पॉइंट चार्ज जरूरी है, डिस्ट्रीब्यूटेड चार्ज नहीं है। ये डिस्ट्रीब्यूटेड पर्सन्स हैं, हम इसमें COULOMB'S LAW केवल दो पार्टिकुलर चार्ज पे ही लगा सकते हैं। इसके इसके बीच में रिलेशन बता सकते हैं, इसके इसके बीच में बना सकते हैं, इसके इसके बीच में बना सकते हैं, इसके इसके बीच में बना सकते हैं। यानी कि यदि कहीं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज ज़्यादा है तो उसमें पॉइंट चार्ज लेकर के ही हम COULOMB'S LAW को सेटिस्फाइड कर सकते हैं, उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। COULOMB'S LAW उसी से रिलेटेड है। यहाँ से क्वेश्चन आता है कि COULOMB'S LAW किस पे बेस्ड होता है, पॉइंट चार्ज या डिस्ट्रीब्यूटेड चार्ज? तो पॉइंट चार्ज पे। पॉइंट चार्ज से रिलेटेड यहाँ पे एक क्वेश्चन है, टू वन कूलम चार्जेस, दो पॉइंट चार्ज है जो केप्ट किया गया है एक मीटर डिस्टेंस पे और हवा में। अब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्सन, यदि सिमिलर चार्ज है तो रिपल्सन, डिसिमिलर चार्ज है तो अट्रैक्शन, क्या होगा उनके बीच में? तो ये सीधा सीधा बेसिक क्वेश्चन है।
बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। हम लोग फॉर्मूला जानते हैं, चूँकि जब हम न्यूमेरिकल्स बनाते हैं तो हमको ज़्यादा एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं होती है, हमको फोकस करना रहता है कि हम कैसे हम नज़दीक जाएं आंसर के तुरंत। चूँकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जैसे नीट का एग्जाम हुआ, जेईई मेंस का एग्जाम हुआ, उसमें स्टेप फॉलो नहीं किया जाना है, स्टेप को आप स्किप कर सकते हैं, उसको जो है स्किप कर सकते हैं, स्टेप को स्किप कर सकते हैं, हट सकते हैं, जंप कर सकते हैं। लेकिन आप अगर ये चाहते हैं कि नहीं हम करेक्ट वे में जाएं तो पहले आप स्टेप को जंप नहीं कीजिए, पहले स्टेप वाइज आप बनाइए, उसके बाद धीरे धीरे प्रैक्टिस हो जाएगा तो आप उसको जो है डायरेक्टली बना सकते हैं। जैसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत टिपिकल नहीं है, मीटर है, डिस्टेंस है वन मीटर जो कि यूनिट ही है, और चार्ज भी रखा गया वन यूनिट ही है। तो यदि हम जानते हैं कि force due to do two charges क्या होता है, तो K into Q one Q two और बाई are square, ये सब वैल्यू तो यूनिट में ही है, तो यूनिट होगा तो ये वैल्यू जो हो जाएगा फोर्स बराबर हो जाएगा के, इसमें कुछ है नहीं, nine into ten to the power nine. लेकिन वैल्यू अगर पुट करके बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, तो के का वैल्यू है nine into ten to the power nine और वन इंटू वन और वन का स्क्वायर, और ये वैल्यू आएगा इस तरह से, और इसका यूनिट हो जाएगा न्यूटन। तो ये भी याद रखिएगा, कभी कभी क्वेश्चन आपको टिपिकल लगता है, यूनिट चेंज है तो टिपिकल लगता है, लेकिन क्वेश्चन क्या है उसको आप फोकस कीजिएगा, आंसर तो बाद में देखिएगा, आंसर पहले नहीं देखा जाता है, वो तो हम चुनते हैं, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं तो हम सही ऑप्शन को चुनते हैं कि मेरे लिए सही ऑप्शन क्या है, तो हम लोग क्वेश्चन बना करके जो है देखेंगे, जो आंसर आएगा वही चुनेंगे, बाकी को जो है हटा देना है, क्योंकि हो सकता है कि इसको न्यूटन को डाइन में भी कन्वर्ट कर दे और बोथ करके दे दे, तो भी जो है सही होगा। दूसरा क्वेश्चन है, what will be the force if above charge make distance twice of initial. यदि जितना डिस्टेंस है दो चार्ज के बीच में, दो चार्ज है वन कूलम का, वन कूलम का, और इसमें डिस्टेंस था वन मीटर, अगर ये डिस्टेंस ट्वाइस हो जाता है यानी कि टू मीटर हो जाता है तो क्या होगा। तो ऐसे केस में यहाँ पे टू हो जाएगा, डिस्टेंस का स्क्वायर टू का स्क्वायर हो जाएगा, टू का स्क्वायर यानी कि फोर हो जाएगा, तो ऑप्शन आएगा nine by nine by four, nine by four into ten to the power nine. तो इसमें कोई भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं है, तो ऐसे केस में हम लोग नन पे टिक करेंगे, लेकिन ऑप्शन अगर बना रहेगा, ऑप्शन अगर दे देता है तो नाइन पॉइंट फोर अगर रहेगा तो वही रहेगा, लेकिन यहाँ नाइन बाई टू है, नाइन है, फोर नाइन है, नन, तो नन पे टिक करेंगे। कभी कभी नन भी हो जाता है क्योंकि आंसर तो है ये nine into ten to the power nine into one by four, that is the answer. अब इस क्वेश्चन को, इस तरह के क्वेश्चन को बहुत मतलब कि तरह से दिया जा सकता है कि डिस्टेंस को बढ़ा दिए, डिस्टेंस को घटा दिए, डिस्टेंस इतना परसेंट कर दिए, चार्ज इतना परसेंट कर दिए, कभी कभी परसेंट दे करके भी देगा, लेकिन सबका कोर मटेरियल्स होगा COULOMB'S LAW का जो फार्मूला है वही, यानी COULOMB'S LAW एफ इज इक्वल टू, यदि मीडियम एयर रहा तो K into ten to, K into Q one Q two by R square, और के का वैल्यू होता है nine in ten to the power nine Q one Q two by R square. इसी फार्मूला से हम लोग बनाएंगे। लेकिन अगर ये क्वेश्चन चेंज कर दिया कि इसमें ये एयर में इतना फोर्स देता है तो मीडियम अगर दी है जिसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट या रिलेटिव परमिटिविटी दिया रहेगा तो उस केस में फोर्स क्या हो जाएगा। तो हम लोग पढ़े हुए हैं फोर्स इन एयर, इसको कभी भी जैसे कि क्वेश्चन बनाने के लिए इसको कभी भी आप one by four pi epsilon naught लिखते हैं ठीक है, लेकिन उतना लिखने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि हम वैल्यू जानते हैं। और अगर मीडियम रखेंगे तो यही के डिवाइडेड बाई के का वैल्यू नाइन पॉइंट और के डिवाइडेड बाई एप्सिलॉन आर ये हो जाता है Q one Q two by R square. अब ये क्या है, कभी कभी स्टूडेंट कंफ्यूज करते हैं, तो के डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है और के का value nine point K into nine point nine ये है इसका वैल्यू, जो कि one by four pi epsilon naught होता है। और ये के जो डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है उस, वो दूसरा चीज़ है, उसको हम लोग दूसरे रूप में जो है लिखते हैं, लेकिन ये दोनों ही में अंतर है। ये हो गया कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी और ये इसको बोलते हैं डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट, या हम लोग पढ़े हुए हैं डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या है। डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट पढ़ाया गया है epsilon is equal epsilon by epsilon naught is equal to dielectric constant या रिलेटिव परमिटिविटी, यही है, इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं कप्पा। तो इस केस में आ, ये हो जाता है ये बाई ये। तो क्वेश्चन में अगर दिया रहेगा कि आपका फोर्स एयर में इतना है तो मीडियम में क्या हो जाएगा, तो सीधे सीधे हम मीडियम डिवाइडेड बाय एयर अगर करते हैं तो वही वैल्यू आता है एप्सिलॉन आर, एप्सिलॉन आर जो आएगा, ये दोनों को डिवाइड कर दीजिएगा तो एप्सिलॉन आर आ जाएगा, ये और ये कैंसिल हो जाएगा। इसमें K Q one Q two by R square, sorry medium में तो ये हो गया ना K by epsilon naught epsilon R, और ये हो गया K Q one Q two by R square. इसमें ये सब वैल्यू कैंसिल हो गया तो ये हो गया इस केस में epsilon R one by epsilon R, इस तरह का आएगा, वन बाई एप्सिलॉन आर आएगा। तो इसको हम लोग इस तरह लिखेंगे, force in medium is equal to force in air और divided by epsilon R. Epsilon R का वैल्यू दिया रहेगा, फोर्स एप्सिलॉन आर का वैल्यू दिया रहेगा, रिलेटिव परमिटिविटी दिया रहेगा। रिलेटिव परमिटिविटी का कोई यूनिट नहीं होता है, permittivity absolute permittivity in medium, absolute permittivity in air उसका यूनिट होता है, लेकिन रिलेटिव परमिटिविटी का कोई यूनिट होता है, उसको डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट भी बोलेंगे। तो ये सब टर्म्स हैं। तो जो शुरुआती दौर में आए ट्वेल्थ में जा रहे हैं, जो ट्वेल्थ के बच्चे हैं, जैक के हों या सीबीएसई के हों, पहले आप कंसेप्ट को बढ़िया से डाइजेस्ट कीजिए, उसके बाद न्यूमेरिकल्स में जाइए। न्यूमेरिकल्स तो इसी से रिलेटेड, न्यूमेरिकल है क्या, न्यूमेरिकल नंबर से खेलना है, लेकिन खेलने का नियम अगर आप जानिएगा तभी आप खेल पाइएगा। नियम ही नहीं जानते तो किस खेल से खेलिएगा, क्रिकेट को फुटबॉल फुटबॉल के नियम से थोड़ा ही खेलिएगा।
बैडमिंटन को क्रिकेट के नियम से थोड़ा खेलिएगा, सबका अपना अपना नियम है, यानी कि थ्योरीज है, कंसेप्ट है। तो कंसेप्ट आप क्लियर रखिए, आप न्यूमेरिकल आराम से बना लीजिएगा। न्यूमेरिकल कुछ नहीं है, कभी-कभी कुछ चीज़ों को डिराइव करते हुए में आ, आ, लाना रहता है। जैसे फिजिक्स में जेईई मेंस का क्वेश्चन जो रहता है वो दो तीन कंसेप्ट को फ्यूज कर दिया और वहाँ से कंसेप्ट को ले आए। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है, इसको आप प्रैक्टिस कीजिएगा। बहुत सारा क्वेश्चन इस फार्मूला से आप बना सकते हैं, इस फार्मूला से आप बना सकते हैं कि हवा में है तो इतना न्यूटन फोर्स है, तो यदि हम उसको किसी ऐसे मीडियम में दे दें जिसका रिलेटिव परमिटिविटी आप जान रहे हैं, मतलब दिया गया है, तो फोर्स क्या हो जाएगा, या फोर्स कितना परसेंट हो जाएगा, परसेंटेज में भी दे देगा। तो परसेंटेज जब हम फोर्स जान रहे हैं, इनिशियल जान रहे हैं, तो इनिशियल का इनिशियल और फाइनल में क्या परसेंटेज होता है वो हम तो जानते हैं। तो यहाँ पे मैथमेटिक्स, जैसे चूंकि न्यूमेरिकल आप बनाते हैं तो फिजिक्स का कंसेप्ट तो है ही, साथ ही साथ में कैलकुलेशन भी है उसमें। तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन भी होता है, तो कैलकुलेशन से हम लोग को भागना नहीं है। लेकिन जो भी कंपेरेटिवली क्वेश्चन दिया जाता है कि कंपेयर करने वाला क्वेश्चन आता है, वो रेशियो बेस्ड होता है। मान लेते हैं तीन चार्ज है, Q Q Q, identical charge है, वह वर्टिसेस पे इक्विलेटरल ट्रायंगल है, उसके वर्टिसेस पे है, वर्टिसेस पे। तो ऐसे केस में अगर दी सेंटर ऑफ ट्रायंगल जो है वहां पे अगर the same amount of charge रखेंगे तो उस पर फोर्स क्या होगा, तो इस पर फोर्स क्या होगा, और इसका ट्रायंगल का साइड दिया हुआ, साइड लेंथ दिया हुआ है एल। तो तब हम जो है इसमें डायरेक्टली हम निकालेंगे, लेकिन उसको हम लोग अगर दी मान लेते हैं चार्ज बराबर नहीं है तब, तो अभी चार्ज बराबर है तो कैसे होगा, तो फोर्स ऑफ इस पर फोर्स जो होगा, आपको वेक्टर लॉ में पढ़ाया, वेक्टर फॉर्म में पढ़ाया गया कि इसके कारण इस पर फोर्स, फोर्स ऑफ रिपल्सन इस डायरेक्शन में आएगा, इसके कारण इस पर फोर्स ऑफ रिपल्सन इस डायरेक्शन में जाएगा, इसके कारण इस पर फोर्स ऑफ रिपल्सन इस डायरेक्शन में जाएगा। इसको अगर नाम लेते हैं ए बी और ये सी, तो यहाँ पे जो फोर्स हो रहा है फोर्स ऑन क्यू, क्यू है और इसके कारण ड्यू टू बी, तो फोर्स बी हो गया। अब ये, ये जो है फोर्स सी हो गया और ये है फोर्स ए। अब इसके बीच में एंगल क्या होगा, ये एंगल क्या होगा, तो हम लोग जानते हैं ये एंगल है 120 डिग्री। तो ये दोनों का रिजल्टेंट अगर निकाला जाए, चूंकि आइडेंटिकल अमाउंट है, रिजल्टेंट अगर दोनों का निकाला जाए तो दोनों का रिजल्टेंट अगर निकालते हैं तो F इक्वल्स टू हम लोग पढ़े हुए हैं F C square plus F B square plus two F C F B cos theta.
ये वेक्टर लॉ से पढ़े हुए हैं और उसका रिजल्टेंट का डायरेक्शन इस डायरेक्शन में रहेगा, ये इस डायरेक्शन में रहेगा, इस डायरेक्शन में, ये दोनों आपस में एक दूसरे का अपोजिट रहेगा, लेकिन वैल्यू कितना है, तो चूंकि आइडेंटिकल है तो F square plus F square two F square cos one twenty, cos one twenty का value minus one by two होता है, तो ये हो गया टू एफ स्क्वायर और यहाँ पे plus two F square minus one by two, तो यहाँ से आ रहा है टू एफ स्क्वायर और ये कैंसिल हो रहा है तो माइनस एफ स्क्वायर, इसका मतलब ये हो गया F square that is F. तो रि-, इसका जो दोनों का रिजल्टेंट होगा उसका भी वैल्यू एफ होगा, और इस तीनों का तो वैल्यू एफ है, तो ये दोनों का रिजल्टेंट, ये दोनों का रिजल्टेंट इस डायरेक्शन में है, ये एफ है, ये एफ है, तो ये भी एफ है, और ये जो है एफ ए खुद एफ है, तो ये दोनों का रिजल्टेंट एफ हुआ और उसका डायरेक्शन और इसका डायरेक्शन दोनों का अपोजिट है, इसलिए नेट फोर्स यहाँ पे जीरो होगा। तो जीरो कब होता है, तो एक ट्रिक बताया जा, बताया जा रहा है कि कोई भी चीज़ अगर सिमेट्रिकल हो, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज जो है सिमेट्रिकल हो, जैसे सिमेट्रिकल किसको कह रहे हैं, ये स्क्वायर है, इसमें भी चार्ज आइडेंटिकल है और सेंटर पे हम फोर्स देखना चाह रहे हैं किसी भी चार्ज पे, अगर यदि फोर्स, अ, अपोजिट चार्ज रहेगा तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, लेकिन सिमिलर चार्ज है तो फोर्स ऑफ रिपल्सन। अब इसके कारण इस पर फोर्स इस डायरेक्शन में आएगा, इसके कारण फोर्स इस डायरेक्शन में आएगा, ए बी सी डी, तो ये जो है एफ बी हो गया, ये एफ ए हो गया, इसके कारण हो गया, इसके कारण हो गया, इसके कारण फोर्स इस डायरेक्शन में रहेगा एफ डी, इसके कारण फोर्स इस डायरेक्शन में रहेगा एफ सी, और सभी एक दूसरे के बराबर है, सभी एक दूसरे के बराबर है, क्योंकि सभी एक दूसरे के बराबर है और डायरेक्शन अपोजिट है, तो नेट फोर्स इस केस में भी यहाँ पे जीरो हो जाएगा, नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। ऐसा क्वेश्चन दिया जाएगा, छोटा छोटा क्वेश्चन है, जैक में ये पूछता है, थोड़ा सा क्वेश्चन है, सीबीएसई में भी पूछा जाता है। तो ये किसी चीज़ को छोटा और बड़ा नहीं समझना चाहिए, हम लोग छोटे से ही बड़े बनते हैं। बहुत लोग बोलेंगे कि ये, अ, ये तो जो है बेसिक चीज़ है, बेसिक को पकड़ कर ही चलिएगा तो आगे बढ़िएगा। कछुआ और खरगोश में यही अंतर है, जो विनर होता है वो कछुआ होता है, इसके पीछे का रीजन है उसका स्टेप छोटा होता है लेकिन कंटिन्यूस होता है, टारगेट पे फोकस करते हुए होता है और उनका गोल फिक्स होता है और कभी भी दूसरे से कंपेयर नहीं करते हैं। यदि खरगोश से कंपेयर करे तो जो है कभी, अ, रेस में भाग ही नहीं ले, क्योंकि खरगोश, अ, बहुत फास्ट दौड़ रहा है और कछुआ धीमी गति से दौड़ रहा है, तो उसके बीच में कोई कंपेरिजन ही नहीं है स्पीड के रिस्पेक्ट में। लेकिन अचीव गोल वही करता है जो कंटिन्यूअस चलता है, धीमी गति से ही चलिए लेकिन रेगुलर चलिए। आपको वीडियो रेगुलर दिया जा रहा है, आप रेगुलर वीडियो को फॉलो कीजिए। अब डेली बाय डेली जो है कुछ ना कुछ जो है चीज़ों को जानकारी में दिया जा रहा है, उसको नोट करते चले जाइए। देखिएगा धीरे धीरे आपका नॉलेज जो है वास्ट होते चला जाएगा और तब जो हम लोग और भी चीज़ों को सीख पाएंगे और टिपिकल चीज़ को भी जो हैंडल कर पाएंगे। चलिए ने-, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे, फोर्स के बारे में बात करेंगे, डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस तरह का बात करेंगे। पहले आप इसमें एक आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसके बारे में सोचिएगा। यहाँ पे छः चार्ज है और छः चार्ज आइडेंटिकल है, हेक्सागोनल कॉर्नर पे से, और एक मिड पे चार्ज है क्यू, तो ये छह चार्ज के कारण इस पर फोर्स क्या लगेगा, आप इसके बारे में बात कीजिए। और फिर अगर भी हम देते हैं इस तरह का हेक्सागोन पेंटागोनल, यहाँ पाँच चार्ज, एक दो तीन चार और एक पाँच, और यहाँ पे सेंटर पे एक चार्ज है क्यू, तो अब ये पाँचों चार्ज पे इस पे फोर्स क्या लगेगा, इसको थोड़ा सा सोचिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके बारे में चर्चा करेंगे, इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।